एक बार एक पक्षी समुद्र से बार बार पानी बाहर निकाल रहा था तभी दूसरा पक्षी आकर कहता है भाई तुम यह क्या कर रहे हो तभी पहला पक्षी जवाब देता है इस समुद्र ने मेरे बच्चे निगर लिये है अब मैं इसे सुखा कर रहूंगा तभी दूसरा पक्षी पहता है भाई यह तुम से कैसे हो पाएगा तुम इतने छोटे और यह समुद्र इतना विशाद तुमारा इसमें पूरा जीवन लग जाएगा तभी पहला पक्षी कहता है देना है तो साथ दे सला देने की अवशक्ता नहीं है यह सुनते पहला पक्षी उसके साथ लग जाता है ऐसे करते करते हजारों पक्षी आ जाते है और एक दूसरे को कहते है देना है तो साथ दे सला देने की अवशक्ता नहीं है ऐसा देखकर भगवान विश्नु के वाहन गरोड जी भी यह काम करने चल पड़ते है तबी विश्नु जी कहते है गरोड तुम कहां जा रहे हो अगर तुम चले जाओगे तो मेरा सारा काम रुख जाएगा और कहां इन पक्षियों से यह समुद्र सूखने वाला है यह सुनका गरोड जी कहते है प्रभू देना है तो साथ दे सला देने की अवशक्ता नहीं है और क्या विश्नु जी भी समुद्र सुखाने चल पड़ते है और यह देख का समुद्र डर जाता है और उस पक्षी के बच्चे लोटा देता है आज इस संकर की गड़ी में देश को आपकी सला की नहीं साथ की जरूरत है आज देश को कोसने वाले नहीं बलकि समाज के साथ खड़ी होकर साथ देने वाले लोगों की अवशक्ता है इसलिए सला नहीं साथ दे अगर आप साथ देंगे तो भारत फिर से मुस्कुराएगा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक शेयर करें ताकि इस कोरोना की घड़ी में सब एक दूसरे कर सयोग कर सकें आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूले